हेलो गाईज, वेलकम टो अनलाइन स्टेडियेट की उएस लो गाईज जैसा कि पता है कि RRB, MIG, स्टेनोग्राफर का सेकेंड सिफ्ट का एक्जाम भी हो चुका है फर्स सिफ्ट का एक्जाम एनलाइसिस मैंने आपको प्रोवाइड किया था सिफ्ट का एनलाइसिस आपको प्रोवाइड करूँगा और इसके साथ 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 सिफ्ट सासे कूछन और मुझे मिले हैं वो भी आपको प्रोवाइड करूँगा shift 1 का मैंने उस समय जतने question आपको possible हो पाई थे मिल गई थे उतने provide करवाई थे अब shift 2 के भी कुछ shift work के कुछ question और मिले हैं उन्हें में shift 2 के साथ ही discuss करूगा और shift 2 में जतने question आए हैं जो भी question मुझे मिल पाए हैं वो मैं आपके साथ discuss करूगा कुछ students comment कर रहा हैं कि Sir ये question आए है नहीं है exam में तो आए clear & questions आए ये questions जो हमेंगे कितना याद रहता है बच्के को कि-तना याद नहीं रहता है वो कितना रहता है बतापाता है उस पर different करता है लेकिन इसी type के question आएंगे, अगर एकात question ऐसा भी है, बच्चे से किसी ने गलत send कर दिया, फिर भी आप उसको पढ़िए, इसी type में question आपके आ रहे हैं लगाता है, ठीक है, तो question shift 1 के भी discuss करेंगे, ठीक है, तो video start करने से पहले, अगर आप हमारे चनल पर नहीं, तो सबसे पहले से subscribe क को press करने, जैसे आने वाले सभी videos का notification मिलता रहे, और साथ ही technical और non-technical दोनों तरह की तयारी के लिए आप channel को budget करें, ठीक है, चले उसुरू करते है, shift 2 का analysis, जो questions आएंगे उनके बारे में discuss करते हैं, पहला question है, full form of URL पूछा गया है, URL की full form क्या है, क्या है, क्या पूछा गय आते हैं, तो जो है, आप अगर कोई students को यह लगता है, और साथ इसमें एक condition और भी है, कि हर जोन में अलगला questions आते हैं, जरूर नहीं है, सेम question आएं, तो इसलिए अगर student को ऐसा लग रहा है, ऐसा question नहीं आया, तो ऐसा नहीं है, आप students दोरा ही बेजे जाते हैं, और जोन के यहां से भी बन सकता है, कि ब्रहदरत को किसने मारा, जब मौर वंस खतम हुआ, तो ब्रहदरत को जो है, पुस्समित्र सुंग ने मारा था, किसने, पुस्समित्र सुंग ने जो है, ब्रहदरत को मारा था, ब्रहदरत अंतिम मौर सा सकता, और एक question यहां से यह पूछा जाए कि मौर वंस की स्थापना किस ने की तो सब को बता चंदगुप्त मौर ने जो है मौर वंस की स्थापना की थी असोग सम्राट महान असोग महान जो है इसी वंस के साथ सकते चलिए अगला कुशन देखते हैं एक आसान सा कुशन पुछा गया तुरड यानि एक्सिलरेशन का फर्मूला क्या होता है एक्सिलरेशन का फर्मूला आपको मता है चेंज अब वैलोसिटी अपॉन टाइम समय के साथ गती परिवर्तन की दर को ही तुरड कहते है समय के साथ गती परिवर्तन की दर को तुरड कहते है change of velocity with respect to time is called the तृरर, तो गती परवतन initial, final to initial, V minus U final initial upon T, तो ये इसका formula हो जाएगा ठीक है ये पूछा गया है अगला question है, बरतमान में भारत के महा न्याज़़दी कौन है बरतमान में भारत के महा न्याज़दी कोन है यह question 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 स्थापना कि स्थापना किती ऑवर ने की थी मुगल सामराज की स्थापना ठीक है चलिए अगला question यह एक math से मिला है मुझे वो मैं आपके साथ discuss करता हूँ question है a plus b equals to 5 a plus b equals to 5 question में दिया हुआ a plus b equals to 5 और a minus b equals to 3 तो पूछा है कि 2a square plus b square का मान क्या होगा यह पूछा गया है तो 2a square plus b square का मान क्या होगा तो देखिए इसको हम क्या करेंगे आगे solve कर लेंगे बहुत आसना सा question है इसको हम क्या करेंगे a plus b equals to 5 और a minus b equals to 5 इसको जोड़ देंगे इस equation को तो क्या हो जाएगा a और a 2a हो जाएगा और b से b cancel हो जाएगा पांच और 3 8 हो गया ठीक है तो यहांसे 2a equals to 8 तो a equals to क्या हो जाएगा a by 2 that is the 4 इस a की value 4 किसी भी equation वर रख दो तो हमें क्या मन जाएगा b की value जाएगा a plus b पहली equation में रख दो पहली equation है a plus b equals to 5 तो a की जाएगा 4 रख दो 4 plus b equals to 5 that is b equals to 5 minus 4 that is the 1 तो b की value क्या आगई 1 आगई ठीक है अब रख दो a और b की value यहांपर 2 a की value क्या है 4 तो 4 का square हो जाएगा 16 हो गया और plus b का square b की value 1 है 1 का square 1 हो जाएगा 16 plus 1 17 17 2034 34 तो 34 इसका answer आजाएगा तो इस तरह के question आ रहा है आसान से question है आप बड़े easily इसको कर सकते है ठीक है चली आगे देखते है अगला question देखिए अगला question फिर मैंस से पूछा गया है यह भी आसान सा question है आपका question है 1 4 9 16 तो अगली unit यहांपर क्या होगी आपसे क्या पूछा गया है अगली digit यहांपर क्या होगी 1,4,9,16 तो अगली digit यहांपर क्या होगी यह आपसे पूछा गया देगे आसान सा question है अगली digit आपको निकालने हैं तो one क्या है one का square है four क्या है two का square है nine क्या है three का square है 16 क्या है four का square है तो यहाँ पर क्या रहा है one का square two का square three सब्सक्राइब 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 में सम्मिधान में पहला संसोधन किया गया था ठीक है अगला कुशन देखिए अगला कुशन आपसे पूछा गया है हीरा कुंड बांध कहां पर है हीरा कुंड बांध कहां पर है तो हीरा कुंड बांध सबको पता है महा नदी पर बना हुआ है और ये कहां पर है उड़ी सा मे महा नदी पर उड़ी सा में बना हुआ है, यह सबसे लंबा बांध है, तो हीरा कुंड बांध के आओ गया है, महा नदी पर उड़ी सा में बना गया है, ठीक है, अगला कोशन देखते हैं, अगला कोशन आप से पूछा गया है, पन्ना नेशनल पार्क कहां पर इस्तित है, पन मैं आपको बता देता हूँ, question में आपसे पूछा गया है, a raise to b equals to 3 raise to 4, और उसके साथ क्या गया है, b raise to c equals to 5 raise to 6, question में आपसे पूछा गया, a raise to b raise to c क्या होगा, तो ऐसे question करने के लिए सबसे आसान है, देखिए, जो मैंने यहाँ पर देखिए, question में arrow बनाए हुए है, पहले क्या है, सीधा सीधा, उपर से नीचे तक multiply करो, तो पहले 3 है, और फिर 5 है, तो 5 ती 15 है, तो यह आ जाएगा 15 है, टिक है, उसके बाद जो second digit है, उसका पहली digit है, यानि देखिए, यह arrow बना हुआ है, 4 का five से हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, तो 5, 4 जा है, इसका, यानि 4 का five से wonder तो जाएगा, तो यह जाएगा 5, 4, 20 तो अगली digit हो जाएगा, फिर सीधा सीधा ऐसे करेंगे, तो अगला क्यूशन देखिये, अगला क्यूशन फिर मैसे है, पूछा गया है, अगर 530 से सम्देते हैं, 5 convince to 36, अगर 536 से सम्देते हैं, तो 19 किसे सम्देत होगा, या कहलो 5 advis to 36, then 19 zebst들, क्या होगा value, देखिये, 5 के बाद क्या आता है 6 आता है हमेने लिखके आपको दिखा है 5 के बाद 6 आता है 6 का स्कॉर करेंगे 36 आ जाएगा तो यह 36 आ गया ऐसे ही अगली value निकालने के लिए हम क्या करेंगे 19 दिया है तो 19 के बाद क्या आता है 20 और 20 का स्कॉर करेंगे तो 400 तो यहां 19 के वाद अगली digit आ जाएगी 400 क्या जाएगी 400 तो बिल्कुल आसाथ सा question है ठीक है चलिए अगला question देखते है next question है 61 सम्मेधान संसोधन कब हुआ था question actually किसी students ने बताया है यह थोड़ा गुमा के पूछा गया है कि एस criteria जो था वो किस सम्मेधान संसोधन में जो है question साय थोड़ा दूसी तरीके से पूचा बता निपाया ठीक है चलिए अगला question देखते है नेक्स कुशन है चोला वंस के संस्थापक कौन थे इसमें थोड़ा कन्फीजन है बच्चे ने कुशन पूछा है या ये एक्जाम में पूछा गया है देख ले ना लेकिन इसी टैप के कुशन आपको देखने के लिए मिलेंगे चोला वंस के संस्थापक पूछा गया, चोला वंस के संस्थापक कौन थे, तो चोला वंस के जो संस्थापक थे, वो विजया लए थे, कौन थे, विजया लए थे, नेक्स कुशन देखिए, नेक्स कुशन है, ब्रहंपुत्र की साइक नदी कौन सी है, बहुत आसन कुशन है, पूरा डिटेल में पूछा हो गया हो, तो अंडमान और निकवार जो दीप समू है दो, उनको अलग कैसे, किस तरह से अलग हो रहा है, तो इसके बीच में जो है 10 डिगरी का चैनल है, कितना है, 10 डिगरी का चैनल है, जो उनको अलग करता है, 10 डिगरी का चैनल अलग करता है, चलिए अगला कुशन देखते हैं, दिलवाडा का मंदर है, वो राजिस्थान के माउंट आबू नामक परवत पर है, माउंट आबू राजिस्थान में इस्थित है, दिलवाडा का मंदर कहां इस्थित है, माउंट आबू राजिस्थान में इस्थित है, चलिए ठीक है, अग लिखेगाद कुस्षिन ऐसे मिले, बाद में मिले, वह मैं इसमें की, है तो आप यह मन में नोटने कुस्षिन आदा है, सारे कुस्षिन से स्टिट्स